आज के इस दौर में हम जो भी खाते हैं वह मिलावटी होता है, क्योंकि खाने पीने की चीजों में सबसे ज्यादा मिलावट की जाती है और इस भोजन में पोषक तत्वों की भारी कमी भी होती है, जिसके चलते शरीर को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जिसमें खून की कमी, कमजोरी, हाथ पैर और कमर का दर्द, चक्कर आना इत्यादि शामिल है। आज की इस खास वीडियो में हम आपको एक ऐसी दवा के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका सेवन कर आप इन सभी बीमारियों से और समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम जिस खास चीज के बारे में आपको बताने जा रहे हैं वो खास चीज है छुआरा। जी हाँ, आपने कभी ना कभी छुआरा जरूर खाया होगा। दोस्तों, ये खाने में थोड़ा मीठा और स्वाद के अनुकूल बहुत ही अच्छा होता है। यह हमारी सेहत के लिए भी काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि यह हमारे शरीर को एनर्जी प्रदान करता है। यदि आप इसे नियमित खाते हैं तो इसके सेवन से कमजोरी, खून की कमी, थकावट, जोड़ों का दर्द, गठिया इत्यादि समस्या दूर हो जाती है। इतना ही नहीं, इसके नियमित सेवन से मोटापे से भी राहत मिल जाती है। दोस्तों, ये कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, जिंक और फाइबर से भरा होता है। इसीलिए छुआरा खाने से आपके शरीर में फुर्ती बनी रहती है और आपकी हड्डियां भी मजबूत हो जाती हैं। लेकिन इसके लिए आपको इन्हें खाने का सही तरीका पता होना चाहिए। आज हम आपको छुआरे का सेवन करने का सही तरीका बताने जा रहे हैं। यदि आप छुआरे सीधे ही खाते हैं तो यह आपको इतना फायदा नहीं देगा, लेकिन यदि आप ज्यादा से ज्यादा फायदा लेना चाहते हैं तो आप छुआरे का हलवा बनाकर उसका सेवन कीजिए। जी हाँ, आपने सही सुना, छुआरे का हलवा बनाकर उसका सेवन कीजिए। यदि आपके पास हलवा बनाने का समय नहीं है तो आप एक गिलास दूध लें और उसमें चार से पांच कटे हुए छुआरे डालकर अच्छे से उबाल लें और इसे जब तक पकाएं जब तक दूध आधा न रह जाए। फिर आप इस दूध को गुनगुना होने पर रात के समय सोने से पहले पी लें। ऐसा करने से आपकी सभी परेशानियां दोस्तों जल्द ही दूर हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये खास जबरदस्त जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।